हेलो दोस्तों, नो economics जानिए अर्थशास्त्र में आपका स्वागत है। आज हम बात करेंगे आर्थिक विकास की। देखेंगे आर्थिक विकास की अवधारणा क्या है, उसका कॉन्सेप्ट क्या है। दोस्तों, यहाँ पर मैंने आर्थिक विकास की परिभाषा को दो भागों में बांटा है। पहला भाग आर्थिक विकास के मौद्रिक पक्ष पर ध्यान देता है, वहीं दूसरा भाग आर्थिक विकास के गुणात्मक पक्ष की ओर ध्यान देता है। दोस्तों, इससे पहले कि हम आर्थिक विकास के इन दो पक्षों की ओर ध्यान दें, दोस्तों मैं आपको बतला दूँ कि आर्थिक विकास की परिभाषा को मैंने दो भागों में क्यों बांटा है। दोस्तों, आर्थिक विकास की परिभाषा को लेकर के अर्थशास्त्रियों के अंतर मतैक नहीं था। दोस्तों, अलग अलग अर्थशास्त्रियों ने आर्थिक विकास की अलग अलग व्याख्या दी और ये व्याख्याएँ दोस्तों आपको हर जगह अलग अलग देखने को मिलेगी और इसमें बड़ा कन्फ्यूजन भी है दोस्तों। लेकिन उन परिभाषाओं में जो चीज़ कॉमन है दोस्तों, उसके आधार पर मैंने इन्हें दो भागों में बांटा है दोस्तों, जिसमें पहला भाग जो है वो आर्थिक विकास के मात्रात्मक पक्ष की ओर ध्यान देता है और दूसरा भाग जो है दोस्तों उसके गुणात्मक पक्ष की ओर ध्यान देता है। तो चलिए देखते हैं दोस्तों पहला भाग क्या कहता है। दोस्तों, पहले भाग में मैंने आर्थिक विकास की जो मात्रात्मक परिभाषा है या मौद्रिक परिभाषा है उसको सम्मिलित किया है। इस श्रेणी के अनुसार दोस्तों आर्थिक विकास तब कहा जाएगा जब राष्ट्रीय आय यानी कि National Income में वृद्धि हो रही हो। National Income का मतलब होता है दोस्तों एक वर्ष में देश में जो भी वस्तुएं एवं सेवाएं उत्पादित की गई हैं उनका मौद्रिक मूल्य, और इसमें विदेशों से प्राप्त आय भी शामिल है। दोस्तों, इस प्रकार जो National Income है उसमें वृद्धि यानी कि राष्ट्रीय आय में वृद्धि आर्थिक विकास का द्योतक है, ऐसा माना जाता है। दोस्तों, इसके दूसरे बिंदु में प्रति व्यक्ति आय को सम्मिलित किया गया है। दोस्तों, प्रति व्यक्ति आय का मतलब होता है जीडीपी भागा कुल आबादी, यानी कि प्रत्येक व्यक्ति के हिस्से में आय का कितना भाग आता है। दोस्तों, इसे औसत आय भी कहते हैं और ये आपके स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग को सीधे तौर पर परिभाषित करता है। जैसे जैसे आपकी प्रति व्यक्ति आय में वृद्धि होगी, आपका स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग भी बढ़ेगा और यही वजह है दोस्तों इसे आर्थिक विकास का सबसे महत्वपूर्ण सूचक के रूप में माना जाता है। और ये कहा जाता है दोस्तों कि जब आर्थिक विकास होगा तो प्रति व्यक्ति आय भी बढ़ रही होगी, यानी कि प्रति व्यक्ति आय यदि बढ़ रही है और यह वृद्धि लगातार और निरंतर हो रही है और ये दीर्घकाल तक हो रही है दोस्तों, तो ये आप देश के आर्थिक विकास को बतलाता है और यह आर्थिक विकास का सूचक है। इसी प्रकार दोस्तों प्रति व्यक्ति उत्पादन को भी सम्मिलित किया जा सकता है। प्रति व्यक्ति उत्पादन का अर्थ है कि देश के अंदर जो भी उत्पादन होता है उसमें प्रत्येक व्यक्ति के हिस्से में कितना भाग आता है और जो भी भाग प्रत्येक व्यक्ति के हिस्से में आता है क्या उसमें लगातार वृद्धि हो रही है और दीर्घकाल में वृद्धि हो रही है कि नहीं। दोस्तों, यदि प्रति व्यक्ति उत्पादन में वृद्धि हो रही है तो इसे आर्थिक विकास का सूचक समझा जाता है। तो दोस्तों, यही आर्थिक विकास की मात्रात्मक परिभाषा है।
अब देखते हैं आर्थिक विकास की गुणात्मक परिभाषा को। दूसरे भाग में मैंने उन परिभाषाओं को रखा है जिसमें आर्थिक विकास के गुणात्मक पक्ष पर ध्यान दिया है। इस प्रकार की परिभाषा में आर्थिक विकास को न केवल राष्ट्रीय आय में वृद्धि या प्रति व्यक्ति आय में वृद्धि या प्रति व्यक्ति उत्पादन में वृद्धि से मापा जाता है, बल्कि समग्र रूप में यह देखा जाता है कि मनुष्य के कल्याण में वृद्धि हो रही है या नहीं, रोजगार मिल रहा है या नहीं, शिक्षा और स्वास्थ्य के स्तर में सुधार हो रहा है या नहीं, सबों को न्याय के समान अवसर उपलब्ध है या नहीं, आर्थिक एवं सामाजिक असमानता कम हो रही है या नहीं। इन सब के साथ साथ दोस्तों संस्थागत सुधार भी जरूरी है। संस्थागत सुधार का मतलब है उस प्रक्रिया से है जिसमें सरकारी संस्थाओं अर्थात सार्वजनिक स्कूल, अस्पताल और सरकारी संस्थान चाहे पुलिस या न्यायालय हो को जनता के प्रति उत्तरदायी बनाया जाए, जिससे कि मानवाधिकार का हनन न हो और वे लोगों के प्रति जवाबदेह हों। यही आर्थिक विकास की गुणात्मक परिभाषा है दोस्तों। अब जब हमें आर्थिक विकास की परिभाषा करनी हो तो हम आर्थिक विकास के मात्रात्मक पक्ष और उसे गुणात्मक पक्ष को मिला करके यह कह सकते हैं कि आर्थिक विकास वह सतत प्रक्रिया है जिसके अंतर्गत देश में उपलब्ध समस्त संसाधनों का अनुकूलतम विदोहन होता है, जिसके परिणाम स्वरूप राष्ट्रीय आय एवं प्रति व्यक्ति आय में निरंतर एवं दीर्घकालीन वृद्धि होती है, आर्थिक विषमता में कमी आती है और सामान्य जनता के जीवन स्तर एवं कल्याण में बढ़ोतरी होती है। दोस्तों, जब हम बात करते हैं कि आर्थिक विकास एक सतत प्रक्रिया है यानी कि ऑनगोइंग प्रोसेस, तो इसका मतलब होता है कि आर्थिक विकास एक ऐसी प्रक्रिया होनी चाहिए जो लगातार हो और निरंतर चलने वाली प्रक्रिया होनी चाहिए। दोस्तों, इसका मतलब है कि राष्ट्रीय आय में यदि वृद्धि हो रही है तो ये केवल एक साल वृद्धि ना हो, बल्कि आने वाले सालों में लगातार राष्ट्रीय आय में वृद्धि हो रही हो, तभी इसे हम आर्थिक विकास कहेंगे। इसी प्रकार दोस्तों, जब हम कहते हैं कि संसाधनों का अनुकूलतम विदोहन हो तो इसका मतलब होता है कि संसाधनों का उपयोग हम इस प्रकार से करें कि हम भावी आवश्यकता को, भावी पीढ़ी के लिए भी संसाधनों को छोड़ कर जाएं और इसके साथ साथ हम आज की ज़रूरतों को तो पूरा करें ही, साथ ही साथ आने वाली पीढ़ी के लिए और भविष्य के लिए भी संसाधनों को छोड़ कर जाएं। दोस्तों, इसके अंदर हम पर्यावरण संरक्षण को भी सम्मिलित करते हैं। दोस्तों, आर्थिक विकास केवल राष्ट्रीय आय में वृद्धि या प्रति व्यक्ति आय में वृद्धि या जीडीपी ग्रोथ को नहीं बतलाता और ना ही केवल ये कल्याण को बतलाता है दोस्तों, इसके साथ साथ वो पर्यावरण संरक्षण को भी अपने अंदर सम्मिलित किए हुए रखता है। अब जब हम बात लॉन्ग रन की करते हैं यानी कि दीर्घकालीन दीर्घकाल की करते हैं और कहते हैं कि आर्थिक विकास एक दीर्घकालीन प्रक्रिया है, तो इसका मतलब होता है दोस्तों कि आर्थिक विकास एक ऐसी प्रक्रिया है जो निरंतर अब दीर्घकाल तक चलनी चाहिए। मान लेते हैं दोस्तों किसी वजह से राष्ट्रीय आय में वृद्धि हो गई, एक साल वृद्धि हो गई तो इसे हम आर्थिक विकास नहीं कहेंगे। इसे हम एक उदाहरण से समझ सकते हैं। मान लेते हैं दोस्तों, अच्छी वर्षा की वजह से कृषि का उत्पादन बढ़ गया और इस वजह से राष्ट्रीय आय बढ़ गई। दोस्तों, तो इसे हमें आर्थिक विकास नहीं समझना चाहिए, क्योंकि आर्थिक विकास आकस्मिक घटना ना होकर के एक दीर्घकालीन प्रक्रिया है या दीर्घकाल में होने वाली घटना है। दोस्तों, यदि हमारा कृषि उत्पादन अच्छी सिंचाई की वजह से, अच्छे उर्वरक, अच्छे बीज की वजह से और संसाधनों के ज़मीन में अच्छे आवंटन की वजह से यदि कृषि उत्पादन में वृद्धि होती तो इसे हम आर्थिक विकास कहते हैं और ये दीर्घकाल तक होने वाली प्रक्रिया होती है दोस्तों। तो दोस्तों, इस प्रकार हम आर्थिक विकास को परिभाषित कर सकते हैं। दोस्तों, यदि हमें आर्थिक विकास की परिभाषा करनी होगी तो हमें इसके मात्रात्मक पक्ष और इसके गुणात्मक पक्ष दोनों को ही ध्यान में रखना चाहिए। दोस्तों, उम्मीद करता हूँ कि आपको वीडियो पसंद आया होगा। यदि वीडियो पसंद आया तो इसे लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। दोस्तों, जब आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करते हैं और वीडियो को लाइक करते हैं तो इससे हमें बड़ी प्रेरणा मिलती है कि हम आने वाले समय में और भी वीडियो बना सकें। दोस्तों, वीडियो देखने के लिए आपका धन्यवाद।